क्या आपको पता है? किड्नी या गुर्दा मानव शरीर का एक महत्व पूर्ण अंग है. किड्नी की खराबी, किसी गंभीर बीमारी या मौत का कारण भी बन सकता है. किड्नी शरीर का खून साफ कर पेशाब बनाती है. यह फिल्टर किया हुआ बलड शरीर में वापस चला जा इस रक्त में से जो वेस्ट निकलता है वो यूरन में बदल जाता है, जो गुर्दे की थेली में एकठा होता है. शरीर से पेशाब निकालने का कार्य मूत्रवाहिनी, यूरीटर, मूत्राशे, यूरनरी ब्लैडर और मूत्रनलिका, यूरीथर द्वारा होता है. हमारी किड अनुप्योगी पदार्थ और टॉक्सिक कच्छे को शरीर से बाहर निकालना और शरीर में पानी, लिक्वड सब्स्टेंस, मिनरल्स, इलेक्ट्रोलाइट्स के रूप में सोडियम, पोटेशियम आदी, रेगूलेट करना है। रक्त में से च्छानने के लिए जिम्मेदार होते हैं, जो सभी शरीर में चयापचय के उत्पाद हैं और इस तरह मूत्र का उत्पादन करते हैं। नीचे जाती है जिसे मूत्राश्रे, यूरिनरी ब्लैडर या मूत्रवाहिनी, यूरीटर कहा जाता है। प्रत्य एक गुर्दे में लगभग एक लाख छोटे फिल्टर होते हैं जिन्हें नैफ्रोन कहा जाता है। हमारे शरीर का सारा रक्त दिन में कई बार किद्नी में से गुजरता है। वयस्क व्यक्ति के मूत्राश्रे में 400-500 मिलिलीटर पेशाव एक अत्रित हो सकता है। गुर्दे हमारे शरीर में रील के दोनो और तथा पसलियों के नीचे और हमारे पेट के पीछे बीन के आकार में अंगो की एक जोड़ी में होती है। किद्नी पेट के पिछले हिस्से में होती है इस कारण बाहर से स्पर्ष करने पर किद्नी का पता नहीं चलता। मानव शरीर में दो किद्नी होती है। हमारे शरीर की दोनों किद्नियों में प्रती मिनट 1200 मिली लिटर रक्ट साफ होने के लिए आता है जो हरिदे द्वारा हमारे शरीर में पहुँचने वाले रक्ट के 20 प्रतिशत के बराबर है। इस तरह 24 घंटे में लगभग 1700 लिटर खून का शुद्धी करन किद्नियों द्वारा किया जाता है।